बजनलाल सर्मा मुख्यमंत्री बनने के बाद दिया कुमारी और प्रेमचंद बेरवा को राजस्थान का ओव मुख्यमंत्री गोशित किया है एक तरह से भाज़ता ने इस बार फिर यह निने देकर सबको चोका दिया है आपको बता दें की पहले सिक्ष्यमंत्री रह चुके वासुदेव देवनानी को स्पिकर गोशित किया है राजस्थान विदान सभा का अध्यक्स गोशित किया है वासुदेव देवनानी को बैठक होई बैठक में वसंद्रा राजे ने बजनलाल सर्मा को मुख्य मंत्री बनाने का प्रस्ताव रखा जिस पर सर्व सहमती से पारित कर दिया है और इसी के साथ दिया कुमारी जो रासमन की सांसती बेले अभी जैपूर के विद्यादर नगर से विधायक हैं उन्हें बड़े पद जैपूर को ही दिये हैं बजनलाल सर्मा जैपूर के सांगाने सीट से विधायक हैं वहीं दिया कुमारी जैपूर के विद्यादर नगर से विधायक हैं तो प्रेमचंद बेरवा जैपूर जिले की दूदू सीट से विधायक हैं आपको मतानी कि तीनों ही पद जैपुर जिले से ही है बेठक से पेले राजनात सिंग ने भाजपा के वरिष्ट नेताओं से मुलाकात की और राजनात सिंग ने वसंदरा राजे को बेठक से पेले ही नए मुख्यमंत्री का नाव प्रस्तावित करने के लिए मना लिया था और इसी के तहट वसंदरा राजे कि 55 वर्स उम्र हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं और सांगानेर विदानसभा से वो विदानसभा का चुनाव लड़ें हाला कि मूलत भरतपूर के रहने वाले हैं भाजपा में लगातार तीन बार वो यहाँ पर प्रदेश महमंत्री भाजपा में रहें इसके लावा उप मुख्य मंत्री जो दिया कुमारी मनी हैं वो इससे पहले रासमंद में सांसद थी और इस्तिपा देने के बाद अब वो विद्यादर नगर से विधायक हैं और उप मुख्य मंत्री राजस्तान का बनाया गया हैं 52 वर्स उनकी उम्र हैं ग्रेजुएट करकी हैं 1989 में आर्ट एंड डिजाइन स्किल लंदन से फाइन आर्ट्स डेकोरेटिव पैंटिंग डिपलोमा भी उन्होंने कर रका हैं उनका मुख्य रुप से व्यापार उदेपूर की पूर्व राज परिवार की सदेशी हैं उनके के बाद 2019 का लोकसवा चुनाव रासमन से लड़ा और जीती और अब विद्यातर नगर जैपूर से उन्होंने चुनाव लड़कर विधायक बनी हैं और अब उन्हें राजस्तान का उप मुख्य मुंत्री बनाया गया हैं प्रदेश मुख्याले पर बेठक से पहले राजना पर ली बेठक में और बेठक में सभी विधायकोंने सहमती जताई हैं आपको बदा दे कि बजनलाल सर्मा मुख्य मंत्री बने हैं इसी तरह प्रेमचंद बेरवा को उप मुख्य मंत्री इस दियाकुमारी को उप मुख्य मंत्री और वासुदेव देरनानी को राजस्तान का विदान सभा अध्यक्स चुना गया है राजयस्तान में नए मुख्य मंत्री बनने के साथ में राजनितिक बदलावों को अपडेट रखेंगे आपको आप जुडिरी जेवर्दन न्यूज के साथ धन्यवाद दमारूती नंदन ग्राइन नाथद्वारा सेथ एक मात्र अल्ट्रा लग्जिरियस फाइव स्टार होटेल राजसमन जीले की एक मात्र फाइव स्टार होटेल दमारूती नंदन ग्राइन में भोजन की स्वादिष्ट थाली अब सिर्फ दो सो नभ्य रुपय में श्रिनाथ्ची की नगरी नाथद्वारा में इस सुनहरे अवसर का आनंद अवश्य उठाएन